Hello friend, welcome to my channel. आज हम बनाएँगे बहुत ही प्यारी सी मिठाई, एकदम यमी, जो बच्चों के फेस पे स्माइल ला दे। और अगर आप रक्षाबंधन पे इसे बनाएँगे तो आपके भाई एकदम खुश हो जाने वाले हैं। और बहुत ही अच्छे तरीके से आप इसे घर पे बना सकते हैं, एकदम इजीली बना सकते हैं। और ये सारी चीज़ें तो सभी के घर पे आसानी से मिल ही जाती हैं। और ये मैंने ले रखा है नारियल का चूरा, यानी कि गरी का बुरादा जो होता है वो लिया है मैंने। और यहाँ पे लिया है मैंने चीनी एक कटोरी। और सेम आपको जितना आपको नारियल का चूरा लेना है उतना ही लेनी है चीनी। और यहाँ पे मैंने लिया है केसरी फूड कलर। और ये लिया है मैंने घी। तो घी दो ही चम्मच हमें लगेगा, ज़्यादा नहीं लगने वाला है। इसके अलावा हमें कोई भी इंग्रेडिएंट्स नहीं चाहिए। चाहिए तो क्या, वो है सिर्फ पानी। इसके अलावा पानी हमें लगेगा बनाने में। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं हम। हम इस मिठाई को बनाने वाले हैं कढ़ाई में। तो कढ़ाई को मैंने चढ़ा दिया है। अब हम इसमें डाल देते हैं ये नारियल का चूरा जो हमने ले रखा है। इसे मैंने फुल एक कटोरी लिया है और ये टोटल ढाई सौ ग्राम है पूरा हमारा नारियल का चूरा। आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से ले सकते हैं। और अब हम डाल देते हैं ये चीनी जो हमने ले रखी है। इसमें ना हम दूध डालेंगे और ना ही तो हम इसमें कंडेंस मिल्क का यूज करने वाले हैं। बहुत ही इजी तरीके से ये मिठाई हम बना लेंगे। तो अब जिस कटोरी से हमने चीनी ले रखी थी उसी कटोरी से, सेम कटोरी से एक कटोरी हम पानी ले लेते हैं। सेम कटोरी में मैंने एक कटोरी पानी ले लिया है, उसे भी हम डाल देते हैं। और ज़रूरत के हिसाब से हम इसमें पानी और ऐड करेंगे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको गीला लगे तो आप थोड़ा सा नारियल का चूरा और डाल लें और सूखा सूखा लगे तो थोड़ा सा पानी डाल लें। तो बिना दूध के हम ये मिठाई बनाने वाले हैं, बिना मावा के। आप सोचिए कितने सस्ते में ये मिठाई बनने वाली है और खाने में तो बहुत टेस्टी होती है। तो अगर आप चाहें तो इसमें इलायची का पाउडर भी मिक्स कर सकते हैं। इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। और चीनी हमने इसलिए डाली है कि इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा। चीनी पानी आप साथ में ही डालें, इससे क्या होगा कि नारियल में अच्छे से चीनी वाला पानी जो होगा, चाशनी, वो अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाएगा, अंदर तक पी लेगी। तो खाने में बहुत टेस्टी लगेगी, एकदम मीठा मीठा लगेगा, तो अच्छा लगेगा खाने में, कोई भी खाए इसे। तो ऐसे ही हम इसे पका लेते हैं। चीनी और पानी को मिक्स करने के बाद जब आप फ्लेम को हाई करेंगे ना, तो ये जैसे ही जैसे चीनी इसमें मेल्ट होगी, पिघलेगी, तो एकदम से जूसी ये सूखा वाला जो कोकोनट है, है ना, नारियल का चूरा, तो वो एकदम जूसी हो जाएगा अंदर तक। तो खाने में मिठाई बहुत टेस्टी लगने लगेगी। देखिए जैसे ही गैस की फ्लेम ऑन हुई वैसे देखिए चीनी मेल्ट होने लगी, तो कितना जूस निकलने लगा है। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। साथ में हम डाल देते हैं एक चम्मच देसी घी, सिर्फ एक ही चम्मच डालना है।
घी को डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसमें हम कुछ भी नहीं डालने वाले हैं। मैं जो केसरी फूड कलर इसमें यूज कर रही हूँ, तो अगर आपकी इच्छा हो, मर्जी है तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिए। बिना कलर के ये बहुत ही टेस्टी मिठाई बनकर तैयार होगी। तो अभी देखिए ये धीरे धीरे गाढ़ी हो रही है। अच्छे से हमें इसे गाढ़ा करना होगा तभी ये बंधेगी, मिठाई हमारी बन पाएगी, वरना नहीं बनेगी। अब देखिए ये कितना सूख गया है, तो इस तरीके का टाइट होने लगा है। तो आपको भी ऐसे करना है। मैं आपको कुछ दिखाना चाहती हूँ, आप देख लीजिए, क्योंकि आप घबरा बहुत जल्दी जाते हैं क्योंकि ये बनेगा नहीं और फिर आप सोचते हो सारी मेहनत खराब, मैंने अच्छे से बताया नहीं, तो इसलिए मैं आपको कुछ दिखा देती हूँ। थोड़ा सा इस तरीके से हमें उठाना है और देखिए ऐसे अगर आप इसे बांधेंगे तो ये बंद नहीं रहा है ना, तो आप अच्छे से पकाकर ही नीचे उतारें। देखिए कहाँ लड्डू का शेप आ रहा, आ नहीं रहा ना, ये बिल्कुल गोला होना चाहिए। तो थोड़ी देर हम इसे और पका लेते हैं। तो ये अच्छे से हो गया हमारा समझना, तभी मिठाई अच्छे से बनेगी, वरना ख़राब हो जाएगी। तो थोड़ी देर हम इसे और पका लेते हैं, जल्दबाजी बिल्कुल ना करें वरना सारी मेहनत ख़राब हो जाएगी। अब देखिए इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट आ गई है। तो ऐसी कंसिस्टेंसी आपको रखनी है। मैं आपको फिर से दिखाती हूँ। इस तरीके से थोड़ा सा हमें लेना है इसे और थोड़ी देर मैं इसे ठंडा करती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। ये बंध रहा है, ये ठंडा हो चुका है, मैं आपको दिखाती हूँ। अब ऐसे हाथ में लेना है और ये देखिए बॉल का शेप कितने आराम से आ रहा है। तो बस अब हम फ्लेम को कर देते हैं बंद और सारे अपने इस जिसे हमने लड्डू बनाना है उस सारे हम निकाल लेते हैं प्लेट में उसको और ऐसे ही देखिए बना लेना है। एक प्लेट में हमने सारे नारियल के चूरे को निकाल लिया है जिसे हमें मिठाई बनाना है। तो अब हम इसे आधा कर लेते हैं इस तरीके से, हाफ। आप चाहें तो इसमें अगर फूड कलर ना डालना चाहें तो आप इसमें पिस्ते को पीसकर उसका पाउडर डाल सकते हैं। तो बैटर को, ये जो हमारा डो है ना, इसे हमें ठंडा नहीं होने देना है। तो इसमें हम डालते हैं येलो फूड कलर, यानी कि जो केसरी वाला फूड कलर हमने लिया है उसे हम डाल देते हैं और अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं हाथ से। कलर को हमने अच्छे से देखिए मिक्स कर लिया है और अब हम छोटी-छोटी इस तरीके से इनकी गोलियां बना लेते हैं। दोनों ही हमारी बॉल्स देखिए अच्छे से बन चुकी है। तो इसे हम रखते हैं साइड में और मैं आपको दिखाती हूँ कैसे बनाना है हमें। कुछ बॉल्स मैंने चॉपिंग बोर्ड पर रख ली है और मैं आपको बताती हूँ। देखिए एक हमें वाइट वाली बॉल्स लेनी है और लेनी है ये पीली वाली बॉल्स। तो इसे हम इस तरीके से अटैच करते हैं, देखिए ऐसे करना है और अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेते हैं हाथ में लेकर और फिर गोला सेव करते हैं इसका। बहुत ही प्यारी सी हमारी मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी। आप जल्दबाजी ना करें, ऐसे बस मिक्स करना है और हाथ से हमें ऐसे गोला शेप देना है। बहुत ही इजी तरीके से ये मिठाई हमारी बनकर तैयार हो जाती है। देखिए कितनी बढ़िया सी हमारी मिठाई बनकर तैयार हो गई है और कोई भी नहीं बता सकता कि आपने इसे घर पर बनाया है। देखिए कितनी प्यारी सी हमारी मिठाई बनकर तैयार हुई है ना। तो ऐसे ही हम सारी मिठाइयों को अपने बना लेते हैं, बिल्कुल यही शेप देते हुए। और आपको इस तरीके की अगर मिठाई नहीं चाहिए तो और आप बनाना चाहें तो इस तरीके से आप एक रखें वाइट वाली, फिर एक ये रखें येलो वाली, फिर वाइट वाली, फिर येलो वाली और उसके बाद फिर से ये रखना है इधर साइड येलो वाली और रखना है फिर से वाइट वाली। तो इसे आपको हाथ से इस तरीके से देखिए थोड़ा थोड़ा दबाते हुए पास लाना है। एक बैग ना दबाएँ वरना ख़राब हो जाएगी। तो थोड़ा थोड़ा ऐसे हम दबाते हुए इनको करीब लाएंगे और करीब लाने के बाद फिर से सेम जैसे हमने इस मिठाई को बनाया है ऐसे ही इसी मिठाई के तरीके से हम इसे बना लेते हैं। सारी मिठाई हमने बनाकर तैयार कर ली है और देखिए कितनी कलरफुल हमारी मिठाई बनकर तैयार हुई है। और जो हमने एक येलो और एक वाइट लगा के बनाया था उसे देखिए इधर साइड से और पीछे साइड से भी देखिए बिल्कुल सेम एक ही तरह से हमारी मिठाई बनकर तैयार हुई है। और ये भी देखिए पीछे से और आगे से दोनों ही तरफ से एक ही शेप आया है और कलर भी एक ही आया है। कितनी प्यारी हमारी मिठाई बनकर तैयार हुई है। बहुत ही टेस्टी मिठाई लगती है ये खाने में। आप एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कितनी सॉफ्ट है। देखिए कितनी सॉफ्ट है ना हमारी मिठाई, खाने में बहुत टेस्टी है। इसका टेस्ट तो पूछिए ही ना। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलती हूँ मैं आपसे अगले वीडियो के साथ, तब तक मुस्कुराते रहिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye.